यहीं समीजी बात करेंगा सोयबीन की तो सोयबीन में हमने लास्ट वीक 6900 के उपर के लेवल्स देखे थे लेकिन वहाँ पे सस्टेनिबिलिटी नहीं देखने को मिली फिर कल के कारोबारी सत्र में हमने 6093 यानि की 6093 के भी लेवल्स टच्च होते वे देखे तो ओवरॉल देख रहे हैं कि लगबग 800-900 का लेवल गिरता नजर आया था लेकिन आज देख रहे हैं पांच फिक्सदी का उपरी सर्कृट लग चुका है और चौनसर सो के उपर एक बाद फिर से सोयबीन ट्रेड करती नजर आ रही है आपको क्या लगता है क्या यह सोयबीन जो तेजी है यह फंडमेंटली है यह टेक्निकली है और क्या यह तेजी आगे भी जादी रह सकती है तो यह बहुत ही बड़ी पॉसिलिटी है कि जो पहले की तीजी थी उसकी रिजम से मियाने फिल से शुरुआत हो चुकी हो एक बड़ी करेक्शन के बाद और चपवन सो से सटावन सो कि जो पहले बात पूचे लिए कि सब्सक्राइब अपनी पॉसिटी बेसे पर नहीं निकल के सब तक दिक पे बाइन कि जा सकती है इस बार अगर तेजी आती है जो मेरे साब से आ सकती है तो हम साथ जार के उपर के जिसकर देख पाएंगे और मुझे लगता है कि 7150 के सब्सक्राइब लेंगे पॉसिटी बेसे 650 के लिए चला जा सकता है 1000 जी हमने पॉल्ट्री से भी काफी जारी मांग देखी है कि जो अगर यसा होता है तो क्या कि गिरावत देखने को मिल सकती है जो आपने बात बता है जो डिस्काउंट होते हुए ही देखा है अब यह फेसला किस तरफ आता है उसके उसके फिलाव में लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि अगर गिरावट आती भी है तो काफी हद्पक लिमिटेड होगी मैं 6,000 से जादा मीचे प्राइबस को जाता हूँ नहीं देखता हूँ पुलिश्टी को अपिस पर गिरावट पेजिए तो मुझे इसलागता है कि उस गिरावट पेजिए दुबारा इज़ाएं को पश्क्राइब लेगी अगरी गिरावट आती भी है जी